नमस्कार, जय हिंद प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे आप सभी? I hope you are well and good. आज हम अवकलन और समाकलन का सामूहिक उप-, उपयोग जहाँ होता है वो चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं, वो है आपका अवकल समीकरण यानी डिफरेंशियल इक्वेशन। इस चैप्टर के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको अवकलन आए, समाकलन आए, प्रतिलोम त्रिकोणमिति यानी इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्रिक आपको आए, और ज़रूरत पड़ती है तो थोड़ा बहुत आपको मैक्सिमा मिनिमा भी आना चाहिए। वैसे यदि आपको अवकलन आ रहा है, समाकलन आ रहा है और आपको इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्री आ रही है तो शायद इससे ज़्यादा इसमें कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो आने ही चाहिए। आने चाहिए का मतलब मेरा ये है कि आपको सारे फॉर्मूलाज पता हो और साथ ही साथ तुम्हें पता भी हो कि इसको सोल्व कैसे करना है, क्योंकि डिफरेंशियल इक्वेशन में आप जब उसको सोल्व करोगे ना, उसका रिजल्ट फाइंड आउट करोगे, तब वहाँ आपको इंटीग्रेशन यूज में लेना पड़ेगा। स्टार्टिंग कॉन्सेप्ट में तो इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि स्टार्टिंग कॉन्सेप्ट में हम डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर एंड पावर देखेंगे, यानी इसकी कोटि और घात देखेंगे, तो उसके लिए तो कहीं किसी प्रकार का अवकलन समाकलन की ज़रूरत नहीं होती है। बस थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि घात कहते किसे हैं और कोटि कहते किसे हैं, घात किस स्थिति में ज्ञात होती है या कोटि जो है वो किस स्थिति में किस फॉर्मेट में लाकर हम उसकी डिफाइन करते हैं, वो हम बात करेंगे। ठीक है, तो ये सिंपल सी जो है आपके यू कह दो कि बेसिक कॉन्सेप्ट से हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर आप मान के चलिएगा कि यहाँ आपको कुछ क्या दे रखी है, समीकरण दे रखी है। इस समीकरण में आप देखो, इस समीकरण में आप देखो, इस समीकरण में आप देखो, इन तीनों ही समीकरण में कहीं भी अवकलन यूज नहीं लिया गया, यानी d y by d x या d x by d y या ऐसा कुछ यूज नहीं लिया गया। यानी ये समीकरण इस समीकरण से अलग है, क्योंकि इस समीकरण को आप देखोगे तो ये क्या है, ये डिफरेंशियल इक्वेशन है। क्या है, डिफरेंशियल इक्वेशन है। तो ध्यान रखना, आप यहाँ पर एक, अ, जो वेरिएबल की टर्म में बात करें तो ये सारे के सारे इंडिपेंडेंट, यूँ कह दो कि x, y, यहाँ पर x, यहाँ पर x, यहाँ x और y, यहाँ पर x, y के रिस्पेक्ट में चेंज भी हो रहा है, यानी उसके परिवर्तन की दर भी दे रखी है। तो ध्यान रखना, आपको ये पूछा जा सकता है कि अवकल समीकरण किसे कहते हैं या फिर अवकलन का समीकरण किसे कहते हैं। तो ये साफ-साफ लिखा है कि ऐसा समीकरण जिसमें स्वतंत्र चरों के सापेक्ष आश्रित चर के अवकलज सम्मिलित हो, सामान्य अवकल समीकरण कहलाते हैं। यानी ये आपके सामान्य अवकल समीकरण है। ये नीचे जो एग्जांपल दे रहा है ये क्या है, सामान्य अवकल समीकरण है।
और ये कह रहा है कि जरूरी नहीं है कि एक ही वेरिएबल का दूसरे वेरिएबल के सापेक्ष डिफरेंशिएशन मिले आपको, हो सकता है मल्टीपल वेरिएबल में भी वो मिल सकता है। तो यहाँ साफ साफ लिखा है कि निसंदेह ऐसे सभी समीकरण जो अवकल समीकरण होते हैं जिनमें एक से अधिक स्वतंत्र चलों के सापेक्ष अवकलज शामिल होते हैं, इस प्रकार के अवकल समीकरण को हम क्या कहते हैं, आंशिक अवकल समीकरण कहते हैं या आंशिक अवकल समीकरण कहलाता है, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन कहलाता है, जिसमें एक से ज्यादा वेरिएबल के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो। अब ये कह रहे हैं कि हम सिर्फ इस चैप्टर में सिर्फ सामान्य अवकल जो ऊपर वाले ऊपर वाले हैं वही करेंगे, आंशिक वाले अवकल समीकरण के सवाल नहीं करेंगे क्योंकि वो तुम्हारे सिलेबस में नहीं है। फिर भी तुम्हें पता होना चाहिए कि इसके अलावा भी कुछ होता है, आगे जाकर मैथ्स पढ़ोगे तो आपको मिलेगा। अब ध्यान देना, यहाँ पर कुछ विशेष बात लिखी है, वो क्या है, हम अवकलजों के लिए निम्नलिखित संकेतों का क्या करेंगे, उपयोग करेंगे। यहाँ अब कहीं वाई डैश लिखा है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है dy by D x, इसका मतलब इस y का किसी वेरिएबल x के रिस्पेक्ट में प्रथम अवकलज। यदि कहीं डबल डैश लिखा है इसका मतलब द्वितीय अवकलज, ट्रिपल डैश लिखा है तो तृतीय अवकलज। तो वन डैश, डबल डैश और ट्रिपल डैश का मतलब समझ में आ गया। चलो अब ध्यान रखना, ये कह रहा उच्च कोटि वाले अवकलजों के लिए इतने अधिक डैशों को उच्च प्रत्यय के रूप में प्रयुक्त करना असुविधाजनक होगा, इसलिए एनवे कोटि के अवकल समीकरण के लिए हम क्या यूज करेंगे, y और इसके नीचे लिख देंगे n। यानी कहने का मतलब क्या है, कहीं पर आपको ऐसा लिखा मिल सकता है y three, yes या नो, वाई थ्री का मतलब क्या है, ये भी तृतीय अवकलज है, थर्ड डेरिवेटिव है। जैसे मान लो वाई टू लिख दिया है ना, या फिर कहीं पर वाई वन लिख दिया, बात समझ में आ रही? क्यों? क्योंकि मान लो ये मैं कह रहा हूं प्रथम अवकलज वाई डैश, द्वितीय अवकलज डबल डैश, तृतीय अवकलज ट्रिपल डैश। अब क्या करें, डैश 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 लगाते जाए हैं। मान लो वाई दस बार अवकलन कर रखा तो क्या दस डैश लगाऊं, ये तो फिर कार्यक्रम ही अजीब हो जाएगा। तो इसके लिए हम क्या कर लेंगे, ये डिफरेंशिएशन को भाई d n y divide by d x n को सीधा ही क्या लिख देंगे, वाई एन लिख देंगे। ये आपका रिप्रेजेंटेशन आपके काम में आ सकता है आगे चलकर, जो आपको ध्यान में रखना है। अब आता है बेटा यहां से एक सवाल पक्का है। पहली चीज तो डिफरेंशियल इक्वेशन की आपकी ऑर्डर यानी कोटि, है ना। अब बहुत ध्यान से पढ़ना, क्योंकि कोटि के बाद घात भी परिभाषित करेंगे तो बच्चों को जब कोटि पूछते हैं तो वो घात लिख आते हैं, और घात पूछते हैं तो कोटि लिख आते हैं, और कई बार कुछ और ही लिखे आते हैं जो दोनों नहीं पूछी होती है। बात समझ में आई? तो ध्यान रखना, एक्चुअल में ये कोटि होती क्या है, ऑर्डर होता क्या है। तो साफ साफ लिखा है, किसी अवकल समीकरण की कोटि उस अवकल समीकरण में सम्मिलित स्वतंत्र चर के सापेक्ष आश्रित चर के उच्चतम कोटि के अवकलज की कोटि द्वारा परिभाषित किया जाता है। ये चीज आप जरूर से, और मैं फिर कह रहा हूं, जब से आपके फिल इन दी ब्लैंक्स और अंडरलाइन जैसे सवाल आते हैं वहां ऐसा भी पूछ लेते हैं, है ना। बोर्ड एग्जाम में मैथ्स में भी डेफिनेशन पूछ लेते हैं, तो आपको ध्यान तो होना ही चाहिए। अब ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है d y by d x is equal to e की पावर एक्स लिखा हुआ है। आप बताओ इसमें कितनी बार अवकलन हुआ? एक बार। इस समीकरण में अवकलन कितनी बार हुआ? दो बार। इससे आगे वाले समीकरण की बात करें तो अवकलन अधिकतम कितनी बार हुआ है? अवकलन कितनी बार हुआ है? तीन बार। बात समझ में आई? तो लिखा ना इक्वेशन सिक्स सेवन एट में क्रम से प्रथम द्वितीय तृतीय कोटि के उच्चतम अवकलज उपस्थित है, इसलिए इन समीकरणों की कोटि हमेशा क्या होगी? एक दो तीन। यानी ध्यान रखना d y by d x is equal to e की पावर एक्स, इसकी कोटि कितनी हो गई? इसकी कोटि हो गई एक। यानी क्या मैं ये कह दूं सर, ये कहना चाह रहा है कि जितनी बार अवकलन कर रखा है अधिकतम वही है। अब ये वाले समीकरण में देख लो अधिकतम कितनी बार अवकलन कर रखा है, दो, तो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव हो गया। यहां अधिकतम, यहां भी दो बार, लेकिन यहां अधिकतम कितनी बार है? तीन बार है। बात समझ में आई? तो इसकी कोटि कितनी होगी? तीन हो गई। तो यहां आपको कोटि क्या है ये पता चल गया कि मुझे ये देखना है कि उस डिफरेंशियल इक्वेशन में अधिकतम कितनी बार अवकलन किया हुआ है। क्लियर है? बात समझ में आई? यदि मुझे d two y by d x square plus x d y by d x plus y equal to zero ये दिया हुआ है, तो बताओ इसमें कोटि कितनी हो जाएगी? दो हो जाएगी, क्योंकि डबल डेरिवेटिव है। बात समझ में आई क्या? यस या नो? अब आता है बेटा घात। घात और भी आसान है। घात क्या है? अधिकतम अवकलन जिस टर्म में हुआ उसकी घात क्या कहलाती है? डिफरेंशियल इक्वेशन की घात कहलाती है। साफ साफ लिखा है, किसी अवकल समीकरण की घात का अध्ययन करने के लिए मुख्य बिंदु यह है कि वह अवकल समीकरण अवकलजों में बहुपद समीकरण होना चाहिए। पहली बात।
यदि डिफरेंशियल इक्वेशंस बहुपद नहीं है, पॉलिनोमियल नहीं है, तो फिर उनका क्या नहीं हो सकता, घात परिभाषित नहीं हो सकता। सिंपल सी बात। निम्नलिखित समीकरणों पर विचार करो। यह समीकरण है भाई, इसमें dy by D x भी है, मतलब फर्स्ट डेरिवेटिव भी है, सेकंड डेरिवेटिव भी है और ट्रिपल डेरिवेटिव भी है, थर्ड डेरिवेटिव भी है। आगे और विचार करने की बात कर रहा है तो और विचार कर लेते हैं। इसमें देखो, इसमें dy by D x ही है और इसमें भी dy by D x है। अब ध्यान देना बेटा, कहाँ घात परिभाषित होती है। पहली चीज तो वो क्या होना चाहिए, बहुपद होना चाहिए। क्या होना चाहिए, बहुपद होना चाहिए। तो अब ये कह रहा है कि हम ऑब्जर्व करते हैं कि जो ये वाला समीकरण नौ है, इस समीकरण नौ में ट्रिपल डैश भी है, डबल डैश भी, और ये क्या है, एक पॉलिनोमियल, बहुपद मतलब दो या दो से अधिक पद जहां आ रहे वहां, है ना, वहां पॉलिनोमियल हो गया। ठीक है, बहुपद समीकरण है। और समीकरण दस वाई डैश में बहुपद समीकरण है, यद्यपि ये y में बहुपद नहीं है, ये y dash में क्या है, बहुपद समीकरण है। कौन सी, ये बात समझ में आई। इस प्रकार अवकल समीकरणों की घात को परिभाषित किया जा सकता है, यानी जो इक्वेशन नंबर नाइन और टेन दे रखा है इनकी घात को परिभाषित किया जा सकता है, क्योंकि ये पॉलिनोमियल है, क्योंकि ये बहुपद समीकरण है। अब ये क्या कह रहा है, समीकरण ग्यारह में y dash में बहुपद समीकरण नहीं है और इस प्रकार के अवकल समीकरण की घात को परिभाषित नहीं किया सकता। सर मुझे कैसे पता चल रहा है कि ये बहुपद नहीं है, आप कहते रहो। बेटा ध्यान रखना, कहीं भी साइन के अंदर dy by D x आ जाए, किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के साथ dy by D x आ जाए, एक्सपोनेंशियल के ऊपर dy by D x आ जाए, ऐसे कहीं भी जगह पर आप क्या नहीं कर सकते, घात कोटि तो परिभाषित कर लोगे लेकिन क्या परिभाषित नहीं कर सकोगे, घात परिभाषित नहीं कर सकोगे। तो सिंपल सी बात मैं आपसे ये पूछता हूं बेटा मेरे कि घात क्या है कोटि क्या है, ये बात समझ गए क्या है? कोटि यानी कितना अधिकतम अवकलन हो रखा है, ठीक है। और घात मतलब यदि पहली चीज तो देखूंगा कि वो बहुपद है कि नहीं है, समीकरण जो दे रखी है वो बहुपद है कि नहीं है। यदि समीकरण बहुपद है तो फिर मैं देखूंगा कि जो अधिकतम अवकलन हो रखा है उसकी घात क्या है, उसे क्या कहते हैं, पावर ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन या अवकल समीकरण की घात कहते हैं। अब कुछ बातें और दे रखी है, ये क्या कह रहा है, यदि एक अवकल समीकरण अवकलजों का बहुपद समीकरण है तो उस अवकल समीकरण की घात से हमारा तात्पर्य यह है कि उस अवकल समीकरण में उपस्थित उच्चतम कोटि के अवकलज की उच्चतम घात, और ये क्या होना चाहिए, घात धनात्मक होगी और पूर्णांक होगी, ये और ध्यान रखना।
यदि किसी इक्वेशन में इस तरीके से उसको सेट कर रखा है कि वो क्या नहीं बना रहा है, यानी आप मैं कह दूँ घात कभी भी एक बटा दो, तीन बटा दो ये नहीं होगी। बात समझ रहे हो क्या? पूर्णांक का मतलब समझते हो? और ऋणात्मक नहीं होगी, यानी कहीं भी घात माइनस टू माइनस थ्री ऐसा नहीं होगा, माइनस वन ऐसा नहीं होगा। बात समझ में आई क्या? अरे ऐसे नो किसी कोई डाउट? किसी अवकल समीकरण की घात ज़ीरो हो सकती है क्या? ज़ीरो हो सकती है क्या, मैं पूछ रहा हूँ आपसे? तो बेटा आपको एक बात बहुत अच्छे से समझ में आनी चाहिए कि वो अवकल समीकरण अवकल समीकरण होगी नहीं जिसमें कहीं dy by D x काम में नहीं लिया गया। यदि एक बार भी dy by D x आया है तो उसकी पावर क्या होगी? एक तो होगी होगी। आ रही है नो? तो यार शून्य कोटि और शून्य घात का कोई अवकल समीकरण हो सकता है क्या? इसके बारे में विचार करना। अब ध्यान देना बेटा, ये कह रहा उपरोक्त परिभाषा के संदर्भ में हम प्रेषित कर सकते हैं कि समीकरण छह सात आठ नौ प्रत्येक की घात कितनी है, समीकरण दस की घात कितनी है, जबकि ग्यारह की घात क्या नहीं है परिभाषित। बात समझ में आई क्या? अब आपके बोर्ड एग्जाम में कई बार तो ये क्वेश्चन ही ओपनिंग करता है कि निम्न अवकल समीकरणों के घात और कोटि बताइए या कोटि और घात बताइए, राइट? यस या नो? आगे बढ़े क्या? यहां ध्यान देना, इस बात को बच्चे नजरअंदाज कर देते हैं। वो क्या है? किसी अवकल समीकरण की कोटि एवं घात यदि परिभाषित हो, घात के साथ ये लिखा है कि कोटि तो सदैव परिभाषित होगी होगी, लेकिन घात परिभाषित हो ऐसा जरूरी। बात समझ में आई क्या? हमेशा धनात्मक पूर्णांक होते हैं। मुझे एक, मैं एक तुमसे एक बेसिक सवाल पूछ लूं क्या? क्या पूर्णांकों में शून्य को शामिल किया गया है? मैं आपसे बहुत सिंपल सवाल पूछ रहा हूं, क्या पूर्णांकों में शून्य को शामिल किया गया क्या? शून्य को पूर्णांक कहेंगे क्या? हाँ या ना? बेटा ये चीजें ध्यान में रखो। एक तो होता है पूर्ण संख्या, एक होता है प्राकृत संख्या, एक होता है वास्तविक संख्या, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या।
तो ये चीजें जो छठी क्लास, पांचवी क्लास, तीसरी क्लास की किताबों में दे रखी होती है, ये पता होना चाहिए आपको, कोई भी पूछ लेगा, मैथ के बच्चे हो, है कि नहीं। आ जाओ अब हम एग्जाम्पल करते हैं, है ना। एग्जाम्पल कह रखा है, निम्नलिखित अवकल समीकरण प्रत्येक की कोटि और घात परिभाषित हो तो ज्ञात कीजिए। पहले इसकी बताओ, वन और वन, एक बार अवकलन हो रखा है तो कोटि वन, इसकी अधिकतम घात कितनी है, एक, तो एक और एक। इसमें देखो, इसमें देखना कोटि तो हो गई दो, घात कितनी हो गई एक, ध्यान रखना क्योंकि ये मत देख लेना, इस पूरे में अधिकतम अवकलन पर जाना है। अधिकतम अवकलन कौन है, अधिकतम अवकलन की घात कितनी है, एक। आ जाओ ये वाला देखो, आ गया ना ई की पावर वाई डैश। अब इसकी कोटि तो कितनी हो गई तीन, देखो साफ साफ लिखा है, है ना, ये कोटि तो सबकी, कोटि में किसी कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो तीसरे में क्या लिखा है, अवकलन बहुपद नहीं है इसलिए इसकी घात क्या नहीं है। कोटि तो हमेशा परिभाषित होगी लेकिन घात परिभाषित, बात समझ में। और बोर्ड एग्जाम में सामान्यतः ऐसा सवाल पूछ लिया जाता है जहां घात परिभाषित ही नहीं है और वहां बच्चा लिख देता है एक दो तीन जो भी मन में आता है वो, बात समझ में, जबकि वहां साफ साफ लिखना है क्योंकि ये क्या नहीं है, बहुपद नहीं है। ये लैंग्वेज लिखनी है, समीकरणों का बाह्य पक्ष अवकलजों के बहुपद नहीं है। बात समझ में आई क्या? पॉलिनोमियल होना बहुत जरूरी है। आ जाओ 9.1 निपटाते। बताओ पहला क्वेश्चन, चार और परिभाषित नहीं है, साइन के अंदर आ गया ना, मैंने बताया ना किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के अंदर प्रथम अवकलन, द्वितीय अवकलन या तृतीय अवकलन दे रखा है तो वो क्या नहीं है, बहुपद नहीं है, क्योंकि वहां पर हाँ, परिभाषित। यहां एक और एक, एक घात और एक, यहां देखो, यहां यहां हो जाएगा दो और एक, कितना हो जाएगा, इसका अधिकतम अवकलन कितना है दो, और इसकी घात कितनी है एक। आप जो टर्म, आप यूं समझ लो, जो टर्म कोटि बता रहा उसी टर्म की गा, घात देखनी है आपको, वही अवकल समीकरण की क्या होगी, घात होगी। यहाँ बच्चा कंफ्यूज हो जाता है कि सर यहाँ चार है ना, बेटा ये अधिकतम अवकलन थोड़ी है, नहीं है। अरे बात समझ में आई क्या? तो देखते ही पता चलना चाहिए और यहां से सवाल आता ही आता है। आजा ये बता, इसमें क्या होगा, दो और परिभाषित नहीं है, पता चल रहा है क्योंकि कोस के अंदर आ गया। यहां देख दो और एक, दो और एक, यहां देखो अधिकतम कितनी बार, तीन, तीन दो, छठे का आंसर क्या हो गया? तीन और दो। सातवें का देखो, तीन और एक। अरे क्योंकि अधिकतम अवकलन कितनी बार हो रखा है? मैंने बताया था वाई डैश का मतलब एक बार अवकलन, वाई डबल डैश का मतलब दो बार अवकलन, वाई ट्रिपल डैश का मतलब तीन बार अवकलन। तीन बार अवकलन की घात कितनी है? एक। यहाँ बताओ, यहाँ बताओ, एक और एक, वैसे एक्सपोनेंशियल आ सकता है। अब इसी एक्सपोनेंशियल की यहाँ पर मैं y dash plus y equal to e की पावर वाई डैश लिख दूँ या वाई डबल डैश लिख दूँ या वाई ट्रिपल डैश लिख दूँ, तो फिर कार्यक्रम अलग है। बात समझ में आई क्या? नवा क्वेश्चन बताओ, कितना और हाँ इसका बताओ, दो और हो गया। चलो अब इसके आगे आपके बोर्ड एग्जाम में ऐसे एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन भी आ सकते हैं, है, है ना, कि घात पूछी है तो घात तो इसकी परिभाषित ही नहीं है। अरे इसकी घात तो परिभाषित नहीं क्योंकि साइन के साथ आ गया, पहचानने में आ रहा है ना, ये बहुत दिमाग में रखना क्योंकि ये क्या नहीं है, बहुपद नहीं है तो परिभाषित। इसकी कोटि पूछी है, देखो इसकी कोटि क्या होगी, दो होगी इसकी कोटि, पता चला? I hope so कि आपको कोटि और घात संबंधित सारे सवाल अब आ जाएँगे। लेकिन मैं फिर ध्यान आपका केंद्रित करके ये कहना चाह रहा हूँ कि बेटा इतना सा भी डाउट कुछ का कुछ लिखवा देता है तो ध्यान रखना, पावर जो है पावर, वो पावर हमेशा परिभाषित हो ऐसा जरूरी, लेकिन ऑर्डर हमेशा परिभाषित। अरे ऐसा नो है, कहते हैं ना कि तुम्हारा जो पावर है वो हमेशा चले ऐसा जरूरी, लेकिन तुम्हारे पिताजी का ऑर्डर हमेशा चलेगा, ऐसा दिमाग में रखो आप तो। ये जानो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, पक्का। अब <clears throat> इन समीकरणों के व्यापक हल थोड़ा सा आगे चर्चा कर लेते, अभी तो टाइम है, है ना। चलो आ जाओ। अब ध्यान देना बेटा, व्यापक हल का मतलब क्या होता है, है ना। एक तो व्यापक हल है और एक विशिष्ट हल है, एक तो जनरल है और एक पर्टिकुलर है सॉल्यूशन।
मतलब क्या है, कहना क्या चाह रहा है, ये हमें समझाना चाह रहा है कि भाई हमने इस समीकरण, इस समीकरण, ऐसी समीकरणों को पढ़ा है, ये हमें याद दिला रहा है कि पढ़ा है हमने ये, ठीक है। और कह रहा है कि समीकरण एक तथा दो को हल करे एक ऐसी वास्तविक अथवा समीकरण संख्या है जो दिए हुए समीकरण को क्या करती है, यानी इसका हल क्या है, इसका हल है कि x का वो मान रखो कि ये समीकरण क्या हो जाए, संतुष्ट हो जाए, वो इसका क्या है, हल है। ये हमें सिखाया गया ना कि x square plus one equal to zero, इसका मतलब क्या है, x का मान या तो कोई रियल वैल्यू हो सकता है या कोई कॉम्प्लेक्स वैल्यू हो सकता है, उसको रखने पर ये समीकरण क्या हो जाए, संतुष्ट हो जाए। जो मान रखने पर ये समीकरण संतुष्ट हो रही है वही मान इस समीकरण के क्या हो जाएँगे, हल हो जाएँगे। यही हमने बात की थी। ये कह रहा है अर्थात जब इस संख्या को समीकरण में अज्ञात x के स्थान पर प्रतिस्थापित कर दिया जाता है तो दायां पक्ष और बायां पक्ष आपस में क्या हो जाते हैं, संतुष्ट होने का मतलब क्या, लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। अब ये कह रहा है कि आओ ऐसी ही कुछ समीकरण है जिसको आगे हम कहेंगे अवकल समीकरण, इस पर विचार करो। ये कहना क्या चाह रहा है, ये कहना चाह रहा है कि double derivative of y plus y equal to क्या रहा है, जीरो। यानी ध्यान देना, ये ये कह रहा है कि जो दोनों अवकल समीकरण, दोनों जो समीकरण पड़ी उसके अतिरिक्त या इसके अलग अवकल समीकरण का हल एक ऐसा फलन है जो समीकरण को क्या करेगा। ध्यान रखना, ऊपर वाली समीकरणों का हल एक संख्या थी, अवकल समीकरण का हल एक फलन होगा, फ़ंक्शन होगा। बात समझो, ऊपर जो x square plus one equal to zero या sine x minus cos x equal to zero या sine x plus cos x equal to zero, ये जो समीकरण थी इसमें जो x का मान रख रहे थे या तो रियल वैल्यू रख रहे थे या फिर कॉम्प्लेक्स वैल्यू या फिर कोई भी सम्मिश्र संख्या या वास्तविक संख्या रख रहे थे। यानी उन सामान्य समीकरण ने जो हम ऊपर पढ़ के आ रहे हैं उनका हल कोई न कोई संख्या होगी, वो संख्या चाहे वास्तविक हो चाहे काल्पनिक। लेकिन अवकल समीकरण का हल एक फ़ंक्शन होगा, और यदि कोई नंबर भी है तो मैं उसको कांस्टेंट फ़ंक्शन कहूँगा। बात समझ में आएगा? यानी कहने का मतलब क्या है, अवकल समीकरण का हल एक फलन होता है, उस फलन का उस अवकल समीकरण के अनुसार मान रखे तो वो अवकल समीकरण क्या होनी चाहिए, संतुष्ट होनी चाहिए। बात समझ में आई क्या? आ रही है नो? बोलो। अब ये क्या कह रहा है, देखना बेटा, ध्यान देना। ये कह रहा है अर्थात जब इस फलन फाई को अवकल समीकरण में अज्ञात y यानी आश्रित चर के स्थान पर प्रतिस्थापित कर दिया जाता है तो बायां पक्ष और दायां पक्ष क्या हो जाते हैं। ये कह रहा है कोई वक्र दे रहा है y is equal to phi x, अवकल समीकरण का एक हल वक्र समाकलन वक्र कहलाता है। ध्यान रखना, आपको पूछ लेगा कि हल वक्र क्या है।
तो भाई अवकल समीकरण का एक हल मिलेगा, वो हल एक फलन होगा, उस फलन को ग्राफ में प्लॉट कर दो, जो ग्राफ मिला वही ग्राफ क्या होगा आपका। बात समझ में आ गया क्या? अरे यस या नो? हाँ। अब ये कह रहा है इस पर विचार करो, ये कह रहा है आपको जो है y दे रखा है फाइव एक्स, यानी फाइव एक्स का फलन है, और वो दे रखा है a sine x plus B, ये आपको फलन दे रखा है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि यहाँ ए और बी दोनों क्या रियल वैल्यू है। यदि इस फलन और इसके अवकलनों का समीकरण तीन में प्रतिस्थापित कर दिया जाए तो दायां पक्ष और बायां पक्ष क्या हो जाता है, बराबर हो जाता है, इसलिए ये फलन अवकल समीकरण तीन का क्या है, हल है। अब ये कह रहा है मान लीजिए ए और बी के कुछ और विशिष्ट मान रख दिए जाए तो ये मान प्राप्त होगा। यदि इस फलन और इसके अवकलजों को समीकरण में प्रतिस्थापित कर दिया जाए तो पुनः दायां और बायां पक्ष क्या हो जाता है, इसलिए फाइव वन भी समीकरण एक का क्या है, समीकरण तीन का क्या है, हल है। इसका मतलब एक डिफरेंशियल इक्वेशन के एक से ज्यादा हल हो सकते हैं। बात समझ में आई क्या? अरे यस या नो? अब ये क्या कहना है कि फलन फाइव में दो स्वेच्छ यानी जो आर्बिट्रेरी वेरिएबल हमने लिए हैं तथा ये फलन दिए हुए अवकल समीकरण का व्यापक हल कहलाता है। ध्यान रखना, व्यापक हल में कांस्टेंट ए और बी की वैल्यू नहीं दे रही होगी, और एक तो व्यापक हल यानी जनरली, और एक होगा पर्टिकुलर यानी विशिष्ट। विशिष्ट में ए का भी मैं फिक्स मान रखूँगा और बी का भी। ध्यान रखना, जो मैंने फाइव एक्स बराबर a sine x plus B माना और उसको उस समीकरण में रखा और जो समीकरण को संतुष्ट करवाया तो समीकरण संतुष्ट कर गई। इसका मतलब ये फाइव जो है उस समीकरण का कौन सा हल है, कौन सा हल है, व्यापक हल है। कौन सा हल है? और यदि इसी की जगह ए और बी का कोई मान रख दूँ मैं, फाइव वन कह दूँ, जैसे two sine x plus pi by two या पाई बाई फोर जो भी ये रख दूँ, तो अब इसमें ए का कोई पर्टिकुलर मान है, बी का भी क्या है, कोई पर्टिकुलर मान है, इसलिए, इसलिए इस समीकरण का ये जो हल है वो विशिष्ट हल होगा। क्या होगा? विशिष्ट हल होगा। बात समझ में आई क्या? अरे नो? ये कह रहा जबकि फाइव वन में कोई भी स्वेच्छ चर सम्मिलित, इसलिए ए तथा बी के विशिष्ट मान उपस्थित है और इसको अवकल समीकरण का क्या कहते हैं? ध्यान रखना, आप कैसे पहचानोगे कि कोई हल जो समीकरण का दिया हुआ है वो व्यापक है, जनरलाइज्ड है या फिर विशिष्ट है। तो आपको देखना है उस हल में, उस सॉल्यूशन में कोई ऐसा वैल्यू आ रहा है क्या जिसे मैं कह दूं कि ए हो बी हो, जिसका मान आपको नहीं पता कि एग्जैक्टली क्या है। कुछ भी हो सकता है और कुछ भी रख दो, सब मान के लिए वो समीकरण को क्या करेगा, संतुष्ट करेगा। तो ध्यान रखना, यदि स्वेच्छ चर सम्मिलित है, चाहे एक या दो, स्वेच्छ चर आर्बिट्रेरी वेरिएबल यदि वहां पर उपस्थित है तो वो हल कैसा होगा, व्यापक। और ध्यान रखना ये साफ साफ लिखा है स्वेच्छ चर सम्मिलित नहीं है तो फिर वो हल क्या होगा, विशिष्ट हल होगा। ध्यान दो बेटा, ये क्या कह रहा है, साफ साफ यहां पर डेफिनेशन लिख रहा है, ऐसा हल जिसमें श्वेत चर उपस्थित हो क्या कहलाता है, ऐसा हल जो श्वेत चर अक्षरों से क्या हो, व्यापक हल में श्वेत अक्षरों के विशिष्ट मान देने पर प्राप्त हल अवकल समीकरण का क्या कहलाता है। तो आपको ये चीजें पूछी जा सकती है बेटा। और डेफिनेटली आप जब कहीं एग्जामिनेशन क्रैक करके मान लो लेक्चरर बनने जा रहे हो तो इंटरव्यू देने जाओगे, तो इंटरव्यू देने जाओगे तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि आपने डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ी कि हाँ, कि वहां डिफरेंशियल इक्वेशन के दो मान थे, एक तो मतलब दो सॉल्यूशन थे, एक तो जनरल सॉल्यूशन था और एक तो how you can differentiate, आप कैसे बता सकते हैं? तो आप बताओगे सर कि अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन वो सॉल्यूशन जिसमें कोई आर्बिट्रेरी वेरिएबल शामिल है वो क्या होगा, जनरल, और जिसमें आर्बिट्रेरी वेरिएबल सारी शामिल नहीं है वो क्या होगा। बात समझ में आई क्या? ध्यान रखना बेटा, ये कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जिनकी लाइन टू लाइन थ्योरी पढ़ने पर ज्यादा अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है, ज्यादा मजा आता है। वरना सवाल कैसे करना ये सीख जाते बच्चे, सवाल ऐसा ही क्यों कर रहे हैं ये नहीं सीखते, ऐसा ही क्यों किया, बात समझ, इसको यही क्यों कहा, तो वो क्यों कहने का रीजन किताब में दिया होता है, राइट। आ जाओ, अब ये क्या कह रहा है, सिद्ध कीजिए कि ये जो है अवकल समीकरण का हल है। तो भाई सिंपल सी बात है, ये सवाल जो है आप चाहे तो कर सकते हैं। क्या करना है, कुछ नहीं, मैं क्या करता हूं एक मिनट के लिए इसको क्रॉप कर लूं क्या, है ना, फिर इसके बाद के क्वेश्चन तुम करना, प्रश्नावली के सारे क्वेश्चन तुम करना, मैं एक क्वेश्चन करवा देता हूं। और ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जामिनेशन में देखने को जरूर से मिल सकते हैं या मिलेंगे। इधर देखो, y क्या दे रखा है बेटा, ए की पावर माइनस थ्री एक्स। अब देखना ये क्या कह रहा है कि एक तो इसका dy by D x करो, तो इसका dy by D x करो तो क्या मिलेगा, माइनस थ्री ई की पावर माइनस एक, dy by D x की डिमांड पूरी हो गई। अब ये कहना है कि इसका डबल डेरिवेटिव भी करो, तो इसका डबल डेरिवेटिव करेंगे d two y by d x square, तो क्या हो जाएगा, नाइन ई की power minus three x, plus का हो जाएगा ना माइनस आके आगे। अब क्या करना है, उस समीकरण में मान रख लो, नाइन ई की power minus three x plus minus three e की power minus minus six e की पावर माइनस थ्री एक्स, इसको सोल्व करो, जीरो आ रहा है, आ रहा है क्या? बस यही समीकरण का क्या है, यदि कोई दिया गया हल किसी समीकरण को संतुष्ट कर रहा है, आप ज्यादा अच्छे से एल एच एस लिख दो यहाँ और आगे जाके प्रूव कर देना L H S is equal to, यही तरीका है। ध्यान देना, इसको ऑब्जर्व करना, ये क्या है, फलन है, अरे ये क्या है, फंक्शन है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है। तो डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन एक फंक्शन होगा। बात समझ में आई क्या? कोई दिक्कत? मुझे नहीं लगता कि यहां से कोई दिक्कत आपको होनी चाहिए। चलो अब वापस चलते हैं और ये देख लो आप किस तरीके से इसको सल-, हल कर रखा है, दाया पक्ष और बाया पक्ष। अब ये क्या कह रहा है कि आपको सत्यापित करना कि ये जो है इस समीकरण का क्या है, तो वही काम करना है आपको, डबल डेरिवेटिव करना है, इस समीकरण में एल एच एस लेके मान रखना और सोल्व करना, आंसर आ जाएगा। ऐसे कैसे पूरी प्रश्नावली करोगे आप। बात समझ में आई क्या? कल एक एक क्वेश्चन करवा दूंगा, है ना, और फिर प्रथम कोटि और प्रथम घात के अवकल समीकरण की चर्चा करेंगे। यानी आज मैंने आपको दो एक्सरसाइज करवा दी है और टाइम ऑलमोस्ट यदि मैं देखूं रिकॉर्डिंग कैमरा में तो टाइम हुआ है सर 33.33 मिनट्स, ठीक है, जिसमें आप स्टार्टिंग का इंट्रोडक्शन देख लो, बीच में मेरे कुछ भाषणबाजी देख लो, थोड़ा तो दिया ही होगा, यानी आधे घंटे, तीन मिनट हटा दो तो आधे घंटे में आपको दो एक्सरसाइज करवा दी। अब तुम्हारा काम है, जबकि एक एक्सरसाइज के तो सारे सवाल भी करवा दिए थे उदाहरण सहित, अब तुम्हारा काम है कि तुम्हें प्रैक्टिस करना है। <clears throat> आज क्या तारीख हुई?
हाँ? आठ। Most probably by the end of this month आपकी मैथ पूरी है और एक्चुअल तैयारी उसी दिन के बाद शुरू होगी बेटा, आप ये मान के चलो। उस दिन के बाद मैं डेली आपको यहाँ बैठ के प्रैक्टिस करवाऊँगा एक एक क्वेश्चन। मैं पूरी एक्सरसाइज ढूंढूँगा और उस एक्सरसाइज के जो भी बेस्ट क्वेश्चंस है वो बेस्ट क्वेश्चंस आपको यहाँ बैठ के सोल्व करवाऊँगा, तुमसे करवाऊँगा कि सोल्व कर इसको। नहीं हो रहा है सॉल्यूशन देख, नहीं हो रहा है बोर्ड पे देख, मैं करवाता हूँ। एक बार करने के बाद में पन्ना पलट वापस कर उसी को। ये भयंकर लेवल की तैयारी करवाने वाला हूँ मैं, तब जाके मार्क्स बनेंगे हंड्रेड में से हंड्रेड, है ना। अदरवाइज भूल जाओ आप, अदरवाइज नहीं बनेंगे, है ना। हाँ, करत करत अभ्यास के जड़मती होत सजान, रसरी आवत जाते शिल्पर परत निशान, है ना। जय हिंद।